हे हेलो कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। cbse class tenth class twelfth के रिजल्ट आ चुके हैं और आप सभी को पता है कि रिजल्ट के साथ बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, बहुत सारे बच्चों के अंदर डाउट्स हैं। बच्चे लगातार मैसेज कर रहे हैं कि सर हमारा रिजल्ट इस तरह नहीं आना था, क्योंकि हमने जिस प्रकार मेहनत की थी और फर्स्ट टर्म में जैसे हमारे नंबर थे उसके आधार पर हमारा जो रिजल्ट है वो इससे कहीं बेहतर हो सकता था। बट जब रिजल्ट आया और हमने देखा रिजल्ट तो इस तरह से बिल्कुल भी नहीं रहा जैसा हमने सोचा था, यानी हमारे मुताबिक रिजल्ट नहीं रहा है। क्योंकि बच्चों का मानना है कि जिस तरह से cbse ने 30 और 70 का जो वेटेज रखा था उस वेटेज के आधार पर हमारे मार्क्स काफ़ी अच्छे आने चाहिए थे, बट मार्क्स इससे कम हो गए। और ऐसे बहुत सारे बच्चों को मैं खुद जानता हूँ जिनके फर्स्ट टर्म में तो 40 आउट ऑफ 40 मार्क्स आए हुए थे और सेकेंड टर्म एग्जाम में तो उनका जो प्रदर्शन और भी बेहतर था, तो ऐसे में उनका रिजल्ट जो है बहुत अच्छा आना चाहिए था, बट कहीं ना कहीं उनका रिजल्ट ख़राब रहा और कहीं ना कहीं ये जो फॉल्ट है cbse का, ये मैं मानता हूँ हर बार cbse ऐसा करती है और ये बच्चों के भविष्य के साथ जो जिस प्रकार से cbse द्वारा खेला जाता है ये नाकाबिले बर्दाश्त है, क्योंकि हर बार का cbse की यही रोना है, कम से कम एक बार रिजल्ट सही दे दिया जाए, बट ऐसा cbse नहीं कर पा रही है। बात और कर लेते हैं दोस्तों उन बच्चों के जो जिनके Compartment आई है। अगर उन Compartment वाले छात्रों की बात करें तो जैसे हमने कहा कि भाई ट्वेल्थ वाले जो बच्चे हैं उनमें कम से कम सड़सठ हज़ार से ज़्यादा जो छात्र छात्रा Compartment आए हैं। और ट्वेल्थ की, टेंथ की अगर हम बात करें तो टेंथ में एक लाख से ज़्यादा, जी हाँ एक लाख से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जो छात्र उनके Compartment आई है। तो और बहुत सारे बच्चों को rt aayi hai. आरटी को लेकर, Compartment को लेकर और Compartment की परीक्षा को लेकर, सिलेबस को लेकर, पेपर पैटर्न को लेकर लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि क्या Compartment की परीक्षा कब होगी, इसका पेपर पैटर्न क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, ठीक है, और कितने सब्जेक्ट में हम Compartment दे सकते हैं। आरटी अगर हमारे, हमारे पेपर में आरटी लिखी हुई आई है तो हम आ, कितने सब्जेक्ट का है जो Improvement दे सकते हैं, वो सारे सवालों का जवाब दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपके हर एक कमेंट्स का जवाब तो नहीं दे पा रहा, बट मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपके जितने भी डाउट्स हैं उनको क्लियर कर सकूँ, और इसीलिए मैं आपके क्वेश्चंस के वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप समझ सकें और जो आप मानसिक तनाव से गुजर रहे हैं वो समाप्त हो जाए और आप अच्छी तरह से अपना आगे का जो कैरियर वो आप कैरी फॉरवर्ड कर सकें। तो बात कर लेते हैं सिंपल तरीके से दोस्तों Compartment की परीक्षा की। तो जिन भी छात्र छात्राओं की Compartment आई हुई है, ठीक है, तो अगर किसी बच्चे के दो पेपर में Compartment है, ठीक है, मान लें किसी के छात्र के दो पेपर में Compartment है, तो वो इन दो पेपर में से एक सिंगल वन, ठीक है, एक पेपर में जो है Compartment दे सकता है और एक पेपर में Compartment वो अगले साल दे सकता है, ठीक है। तो अगर आप किसी दो पेपर में आपके Compartment है तो आप एक Compartment अभी दे सकते हैं, एक Compartment बाद में भी दे सकते हैं। और नोटिफिकेशन का वेट कीजिए, cbse ज़रूर कुछ हो कुछ आपके हित में काम करेगी। आप शायद हो सकता है दोनों Compartment की परीक्षा एक साथ दे सकते हैं, क्लियर। नहीं तो आप एक पेपर अभी दे सकते हैं और एक पेपर जो है आप 2023 के बच्चों के साथ दे सकते हैं। हालांकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत बहुत सारे मौके आपको पास होने के लिए दिए जाएंगे, नो डाउट। तो आप बिल्कुल भी निश्चिंत रहिए, ठीक है, आप चिंता मत कीजिए, आपका एग्ज़ाम होगा और आप अच्छे से पास हो जाएंगे। कहीं ना कहीं मैं ये cbse का फॉल्ट मानता हूँ कि तीस, तीस प्रतिशत और सत्तर प्रतिशत वेटेज के बाद जो है छात्रों की, इतने ज़्यादा छात्रों की Compartment आ गई है, तो वो ज़रूर cbse को एक बार चेक करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं जिन छात्र छात्राओं की जो आरटी आई हुई है, राइट, आरटी, तो आरटी वाले अगर छात्र की बात करें, जिन छात्रों आरटी आई हुई है, किसी छात्र की आरटी 3 सब्जेक्ट में आई, किसी के 4 में आई, किसी 5 में, किसी के 2 में आई, किसी 1 में आई है, ठीक है, वो छात्र क्या करें, तो आरटी वाले छात्र जो है अपना, अ, रिपीट, आरटी मतलब होता है रिपीट थ्योरी, यानी आप प्रैक्टिकल में तो पास हैं बट थ्योरी में आप फेल हैं, तो थ्योरी का आप Improvement दे सकते हैं, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, आप थ्योरी जो जिस थ्योरी में आपको रिपीट आया हुआ है उस थ्योरी में आप दोबारा से एग्ज़ाम दे सकते हैं। एग्ज़ाम की तारीख बता दी गई है 23 अगस्त से है और जल्द ही एग्ज़ाम का जो फॉर्म दोस्तों आ जाएगा, आप अगले सप्ताह तक फॉर्म जारी कर दिया जाएगा, फीस भी बता दी जाएगी, डेट शीट भी जल्दी जारी कर दी जाएगी, ठीक है। तो वो सारी चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। तो यहाँ I think ये भी सवाल आपका हो गया। और बच्चों के सवाल थे कि सर हम जो है हम, हम 6 सब्जेक्ट में से 5 में तो पास हैं बट एक में हमारे आरटी लग गई है, लेकिन हमारे रिजल्ट में पास लिखा हुआ आ रहा है, तो क्या हमें आरटी, अ, का Compartment देना चाहिए? दोस्तों अगर आपको लगता है कि आप इससे बेहतर कर सकते हैं तो ज़रूर आपको देना चाहिए और अच्छे के अच्छे पेपर आप पास होइए, नहीं तो जिस सब्जेक्ट में आपकी आरटी लगी उस सब्जेक्ट में आप आगे कुछ नहीं कर सकते। तो ऐसे में आपको क्या करना है, छः में से पाँच पास, छः में से पाँच सब्जेक्ट में पास होने छात्र और एक सब्जेक्ट में फेल होने वाले छात्र क्या करेंगे, वो उस सब्जेक्ट में ज़रूर, अ, Compartment दे, रिपीट करें, Improvement दे, ताकि आपका उस सब्जेक्ट में प्रदर्शन में बेहतर हो सके। क्लियर? तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अब बात कर लेते हैं सिलेबस क्या होगा। सिलेबस Compartment का Improvement का सेकेंड टर्म वाला ही होगा। जो, जो सेकेंड टर्म एग्जाम में सिलेबस था उसी के आधार पर आपका पेपर तैयार किया जाएगा, क्वेश्चन उसी हिसाब से सेट किए जाएंगे। तो सिलेबस सेकेंड टर्म एग्जाम का रहेगा और जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो 40 मार्क्स का होगा दोस्तों, ठीक है, 40 मार्क्स का क्वेश्चन होगा। और पासिंग का अगर हम बात करें तो पासिंग परसेंटेज कितना होगा, तो 40 में से अगर हम बात करें तो पासिंग जो परसेंटेज की दोस्तों वो कम से कम आपको तेरह नंबर लाने होंगे, है ना, थर्टीन नंबर आपको लाने होंगे। हालांकि cbse के जो क्राइटेरिया बार बदलता रहता है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाने की कोशिश कीजिए, कम से कम थर्टी नंबर आपको चालीस से लाना होगा थ्योरी में पास होने के लिए। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए दोस्तों। जो अगर हम बात करें इसके लिए बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर हम दसवीं क्लास में तो Compartment है, तो क्या हम ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन ले सकते हैं? तो हाँ, आप ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन ले सकते हैं अगर आप Compartment है तो भी, बट आपका जो एडमिशन वो स्टैंड बाय पर रखा जाएगा। जब Compartment का रिजल्ट आ जाएगा, अगर आप पास हो जाएंगे तो आपको ग्यारहवीं क्लास में ही आप पढ़ते रहेंगे, अगर फेल हो जाएंगे तो आपको आपका जो एडमिशन वो कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरह से आप एडमिशन ले सकते हैं, टेंशन मत लीजिए, ऐसा नहीं कि आपका जो एडमिशन पीछे हो जाएगा, ठीक है ना। तो आप अगर दसवीं क्लास में Compartment आ गए हैं, Compartment आने के बाद भी आप ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन ले सकते हैं और आपको एक महीने का जो स्टैंड एक जब तक रिजल्ट नहीं आएगा आपको स्टैंड बाय पर रखा जाएगा और रिजल्ट आने के बाद अगर आप पास होते हैं, और आप तो पास होंगे, आपको पता ही आपने आप मेहनत करेंगे, उसके बाद आप ग्यारहवीं क्लास में अपना कैरी फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारी क्वेरी छात्रों की आ रही थी सर हम Improvement नेक्स्ट ईयर भी दे सकते हैं, तो बिल्कुल आप Improvement नेक्स्ट ईयर भी दे सकते हो, ठीक है। फिर उसमें अगस्त में भी दे सकते हो, मार्च में भी दे सकते हो, बहुत सारे मौके आपको मिलेंगे। प्राइवेट Compartment और प्राइवेट वाले छात्र और पत्राचार वाले छात्र और जो वो मतलब इरेगुलर छात्र हैं, उनको अगर हम बात करें तो उनके लिए क्या है, उनके लिए भी सेम प्रोसीजर है, ठीक है। उनके लिए भी इसी प्रकार से प्रोसीजर अपनाना होगा, वो भी उसी प्रकार तैयारी करेंगे जैसे रेगुलर कैंडिडेट तैयारी करेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए दोस्तों। I think आपको सारी चीज़ें जो है, जो भी आपके डाउट थे मैंने क्लियर कर दिया है। अगर फिर भी कोई डाउट बढ़ जाता है तो दोस्तों मैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा, सारी चीज़ें मैं आपको वहाँ पर क्लियर कर दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।